हेलो फ्रेंड नमस्कार श्वागत है अब सुभी का सत्पती कीचेन में और दोस्तों नए है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेज़ेगा सेर किज़ेगा बेल आइकों को फ्रेश कर लेज़े आज में लेकर आई हूं जंगली सैंडबीच जो की मुंबी का फिमस है इसके लिए पहले मशाला को रिडी कर लेते हैं तो इसको पैन गरम करेंगे जीरा डालेंगे शॉप डालेंगे उसमें डालेंगे लाल मीश डालेंगे तीन चार टुकड़ा तीन चार पीश और उसमें काली मीश डालेंगे लॉंग डालेंगे और एक फुल वाला जो मशाला होता वो एक दाल चीनी डालेंगे चोटा सा और इसको रोष्ट करेंगे जब तक इसमें से अच्छी से खुस बुना आने लगे और इसको रोष्ट करने के बाद भूनने के बाद इसको ठंडा होने तक मिक्सी में पीसेंगे पीस्ते समय क्या करेंगे कि जब यह ठंडा हो जाएगा तो इस को प्रेश चरूर कर लेज़ेगा और नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेज़ेगा ताकि आगे की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं यह मसाला बिल्कुल रेडी हो गया आप किसी भी सेंड़ीच पर इस मसाले को फैला कर में सिछडी कर खा सकते हैं बहुत अच्छा ब बनाए हैं ओर डाले फिर चाट मसाला सिजवान चटनी सिजवान चटनी के जगा पर सॉस भी डाल सकते हैं फिर माइनोजी डालेंगे माइनोजी फिर उसके बाद अच्छे से मिला लेंगे शब को अब मिलाने के बहुत यहां पर मैं तीन पर ब्रेड ली ओं वाइट नए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गा और बेल एकों को प्रेश कर लेजिए गा फिर इसके उपर जो अभी क्रीमली जो पेस्ट बनाए थे मिस्स सब्जीयों के साथ उसको फैला कर और हरी चट्ने फैलाने के बाद उसको फैला कर उसके उपर से डालेंगे चीज या पचला तके बिचे नहींदारी इंश्वाद से खेली ओब एस हाथ तंशी म्हाद एक सब्सक्राइब की सब्सक्राइब कर देडिए जो प्रेला कर सक्कु ओपर पर छेटना मेशётсяब में दंटल हम और घ्रेमी से ब्रेज़ीयों कोड़ा कब सब्सक्राइब प्रेशिपी पसंद रहे तो लाइक जरू किजएगा और अपने फ्रेंट के साथ सेर कर लिजएगा और कैसा लगा आप लोगो रेसिपी कमेंट जरू किजएगा और जरू बनाईएगा यह बहुत जल्दी बन जाता है तो यह देखिए एक सेट का गोल्डें बराउन हो गया दुस्य सेट को बटर लगाकर उसको भी शेख लेंगे गोल्डें ब्राउन होने तक और यह बनाना बहुत ही जी है अब इसको दो पीश में कट कर लेंगे बटर लगाकर और चट्नी के साथ इसको सर्फ करेंगे उपस से आप चाहें तो हरा चट्नी लगा भी सकते हैं नहीं